नमस्कार, आज मैं चूड़ा से बनने वाली नाश्ता की रेसिपी बनाने जा रही हूँ, जो कि बहुत ही झटपट बनने वाली रेसिपी है। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक कटोरी चूड़ा को लिए हैं, उसे एक बॉल में डाल देते हैं, बड़ा बॉल में, और इसे हम पानी से पहले हम अच्छी तरह से धो लेते हैं। चूड़ा को पानी से अच्छी तरह से धो लिए हैं। अब इसमें हम दो बड़ा चम्मच दही को डाल देते हैं और दही को चूड़ा में अच्छी तरह से मिला लेते हैं। अच्छी तरह से मिलाने के बाद इसे हम लगभग 10 मिनट के लिए ढक करके छोड़ देते हैं। जब तक चूड़ा सेट हो रहा है तब तक हम दो ब्रेड को लेकर के इसे हम मिक्सी के जार में डाल देते हैं और इसका हम ब्रेड क्रम्स बना लेते हैं। इस तरह से ब्रेड क्रम्स बना लिए हैं। अब इसे एक कटोरी में निकाल लेते हैं। इधर चूड़ा भी अच्छी तरह से सेट हो गया है। अब इसे एक बार चला लेते हैं इस तरह से। चलाने के बाद अब इसमें हम एक छोटा सा प्याज को लेकर के उसे हम बहुत बारीक काटे हैं, उसे डाल देते हैं। साथ में एक हरी मिर्च, उसे भी बारीक काटे हैं। थोड़ा सा धनिया पत्ता, उसे भी बहुत बारीक काटे हैं, उसे डाल देते हैं। नमक नमक स्वाद अनुसार, और एक छोटा चम्मच टोमेटो सॉस। अब इसमें हम ब्रेड क्रम्स को डाल देते हैं, जितना ज़रूरत होगा उसी हिसाब से डालेंगे। और इसका हम हाथ से अच्छी तरह से मिलाते हुए एक डो तैयार कर लेते हैं। इस तरह से इसका डो तैयार कर लिए हैं। अब हाथ को थोड़ा सा तेल लगा करके चिकना कर लेते हैं और इसमें से एक लोई को निकाल करके इसका हम पहले गोल कर लेते हैं। इस तरह से लंबा लंबा बना लेते हैं। आप कोई भी शेप में बना सकते हैं। इस तरह से सभी को बना करके तैयार कर लिए हैं। इधर गैस ऑन करके फ्राई पैन को चढ़ा दिए हैं और फ्राई पैन में तेल को डाल दिए हैं। तेल अच्छी तरह से गर्म हो गया है। अब इसमें हम एक एक नाश्ता को डाल देते हैं।
और इसे हमें लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक तलना है अच्छी तरह से। अब इसे हम पलट देते हैं। चारों तरफ से अच्छी तरह से तला गया है। अब इसे हम एक निकाल लेते हैं और एक प्लेट में डाल देते हैं।